हम अपने बालों पे अच्छे से अच्छा ऑयल लगाते हैं, टोनर लगाते हैं, सीरम लगाते हैं, पैक लगाते हैं, जिससे कि हमारे बालों की ग्रोथ हो, हमारे बाल चमकदार हो, मजबूत हो, हमारे बाल ना टूटे। लेकिन अगर आपने कभी सोचा है कि हम इतनी सारी मेहनत करते हैं बालों की ग्रोथ के लिए, लेकिन इसका उल्टा हो जाए, हम जब भी बाल धोते हैं, shampoo का इस्तेमाल करते हैं, उसी से हमारे बाल टूटने स्टार्ट हो जाए, रूखे सूखे हो जाए, बालों की चमक खो जाए, तो हमारी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। इसलिए आपके पास एक ऐसा shampoo होना चाहिए जिससे कि आपके बालों की ग्रोथ हो, आपके बालों में चमक आए और आपके बाल बिल्कुल भी ना टूटे। तो आपकी ये समस्या दूर करने के लिए मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इफेक्टिव एक hair growth रेमेडी, जिससे आपके बाल बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे बाल धोने के टाइम पे और आपकी मेहनत बिल्कुल भी बेकार नहीं होगी, आपके बाल लंबे होंगे, घने होंगे, बालों में चमक आएगी। तो अगर आप चाहते हैं बाल धोने के टाइम पे भी आपके बालों की ग्रोथ हो तो आप वीडियो को पूरा देखें, बिना स्किप के लास्ट तक देखें, जिससे कि आपको कंप्लीट जानकारी मिल पाए और आप भी अपने बालों की ग्रोथ को बढ़ा पाए। और आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। और आप सभी लाइक करना भूल जाते हो, इसलिए वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर करें। तो आगे बढ़ते हैं, आज की रेमेडी में हम जो यूज करने वाले हैं पहली चीज़ वो है एलोवेरा, जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसमें भर भर के बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जो कि हमारे हेयर रूट को मजबूत करती है, हमारे बालों को सिल्की स्मूथ शाइनी करती है, आपके बालों में चमक लाती है। इसलिए हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं इस रेमेडी के लिए एलोवेरा। हमारे बाल टूटने का सबसे बड़ा कारण होता है प्रोटीन नमी का खो जाना, इसलिए एलोवेरा का यूज करने से आपके बालों में पीएच बैलेंस मेंटेन रहती है, आपके बालों में नमी बनी रहती है, जिससे कि हमारे बाल नहीं टूटते हैं। तो आपको यहाँ पे एक लीफ का यूज करना है, फ्रेश एलोवेरा लेना है, इसे आपको कट कर लेना है। दूसरी चीज़ हमें जो यहाँ पे लेनी है इस रेमेडी के लिए वो है ऑरेंज पील, यानी आपको संतरे का छिलका लेना है। इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी होती है। विटामिन सी का काम होता है हमारे बालों को रिपेयर करना, हमारी स्किन की रिपेयर करना। जितना ये हमारी स्किन के लिए, हेल्थ के लिए बेनिफिशियल होती है, उतना ही हमारे बालों के लिए ये आपके डैमेज ड्राई हेयर को रिपेयर करती है, जिससे कि आपके बाल मजबूत होते हैं, बालों में शाइन लेकर आती है। इसलिए आपको यहाँ पे ऑरेंज के छिलके का यूज करना है। आपको यहाँ पे एक संतरा का छिलका लेना है, इसे आपको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है, तोड़ लेना है और इसी छिलकों को आपको यहाँ पे पानी में यूज करना है। अगर आपके पास फ्रेश नहीं है तो अगर आपके पास पाउडर है इसका तो आप एक चम्मच यहाँ पे पाउडर भी ले सकती हैं इस रेमेडी को बनाने के लिए, लेकिन ये बहुत ही ज़रूरी है, आप इसे स्किप ना करें। फिर हमें यहाँ पर लेना है प्याज। आपको यहाँ पे प्याज का छिलका यूज करना है, आपको यहाँ पे अनियन जूस नहीं लेना है, आपको इसके छिलके को उतार लेना है और इसी छिलकों को आपको यहाँ पे यूज करना है इस रेमेडी के लिए। तो आपको मैं आगे बताऊंगी कि आपको इसे कैसे यूज करना है अपने बालों की ग्रोथ के लिए।
आज जो मैं आपको नुस्खा बताने वाली हूँ, अगर इससे आप अपने बालों को धोएंगी तो हंड्रेड परसेंट आपके बाल नहीं टूटेंगे, बालों की ग्रोथ होंगी, बालों में चमक आएगी। आप लिख के रख लो, इससे आपके बालों की ग्रोथ बहुत ही फास्ट होंगी। तो आपको लास्ट जो चीज़ लेनी है वो लेनी है यहाँ पे कॉफ़ी पाउडर। यहाँ पे आप कोई भी ब्रांड के कॉफ़ी पाउडर ले सकती हैं, जो भी आप पीने के लिए यूज करती हैं। कॉफ़ी पाउडर हमारी स्कैल्प को क्लीन करती है, आपकी स्कैल्प में कोई भी गंदगी हो उसे ये क्लीन करने में हेल्प करती है, आपकी स्कैल्प को हेल्थी करती है, इसलिए आपके बालों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होती है। इसमें कैफीन होती है जो कि हमारे हेयर रूट को स्ट्रॉन्ग करने के साथ ही हमारे हेयर फॉलिकल को एक्टिव करती है, इसलिए आपको एक चम्मच यहाँ पे कॉफ़ी पाउडर लेनी है। तो ये थी चीज़ें इस रेमेडी को बनाने के लिए। आपको क्या करना है, इस नुस्खे को बनाने के लिए एक पेन में आपको एक गिलास पानी लेना है और आपको इक्वल क्वांटिटी में चारों चीज़ों को लेनी है और आपको 10 मिनट के लिए इसे बॉईल कर लेना है। जब इसका पानी आधा हो जाए तो आपको गैस को ऑफ कर देनी है और पानी को छान लेना है और इसी पानी में अपने बालों को अच्छे से धोना है, यानी आपको इस पानी में अपने shampoo को डाइल्यूट करके अपने बालों को धोना है, जिससे कि आपके बाल नहीं टूटेंगे, बालों में बिल्कुल भी रूखापन नहीं आएगा। यहाँ पे मैं क्लिनिक प्लस shampoo यूज कर रही हूँ बाल धोने के लिए। आप जो भी अपने बाल धोने के लिए यूज करती हैं आप यहाँ पे ले लें और अच्छे से इस पानी में आपको अपने shampoo को डाइल्यूट करना है, अच्छे से मिलाना है। तो आपको अच्छे से मिलाने के बाद इसी पानी से अपने बालों को धोना है, जिससे कि आपके बालों की ग्रोथ बूस्ट हो। पहले आपको अपने बालों पर अच्छे से कोम करनी है नहाने से पहले, फिर अपने बालों को अच्छे से आपको नॉर्मल वाटर से अपने बालों को भिगोना है। उसके बाद आपको इसी पानी से अपने बालों को धोना है। आपको डायरेक्ट अपने बालों पे इस shampoo का अप्लाई नहीं करना है, पहले अच्छे से अपने बालों को गीला कर ले, फिर इस shampoo से अपने बालों को धोएं। तो बस आपको बाल धोने के टाइम पे इन बातों का ध्यान देना है बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए। तो ये थी आज की हमारी बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। और जो भी फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रही हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें इस तरीके की हेल्पफुल वीडियो के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.